चैनल में हूँ आपका दोस्त और हो स्प्रिंस और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले रोड मैप के बारे में रोड मैप का मतलब क्या होता है कि कैसे आप इंडिया के टॉप कोलिज में एडमिशन ले सकते हो जैसे और इस टैप के पिंप्रिच इंचॉड जैसे कॉले में जहां पर आपको इजली एडमिशन मिल जाएगा और यह जितने भी कॉलेजे से सारे आईटी और नाईटी के लेवल के हैं जहां पर पैकेज़ भी आईटी और नाईटी के लेवल के आते हैं अगर आप एक MSBT डिप्लोमा स्टुडेंट हो फाइनल यर के सिक्स सेमेस्ट के तो यह वीडियो सबसदा इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आपको इस वीडियो में सारी इंफ्रमिशन मिल जाएगी कि एडमिशन कैसे लेना इन कॉलेजे में और जितने भी प्रोसेस है इसकी जितने भी क्रिटेरिया वह आपको कैसे पूरी करनी है पढ़ाई क्या हो से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दू कि यह वीडियो उनकी लिए ही यूसफुल होने वाली जिनको 90 से ज्यादा स्कोर करना है अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट हो फिर भी आप इस वीडियो को देख सकते हो अगर आप स्कोर करना चाहते हो तब अगर आप ज्याद इस वीडियो के end में जो जितने भी computer department के students है 6 semester के लिए उनकी लिए बहुत बड़ा surprise है तो इस वीडियो को last देखो तो आपको बहुत ज़ादा benefit होने वाला surprise से सबसे पहले हम बात करते हैं benefits क्या क्या होते हैं Top College कि जितने भी हमारे महारास्ट्रा में जो Top College है तो उसकी benefit क्य क्या है बहुत सारे बच्चे समझ नहीं पाते हैं उसके वाएस से वह तयारी नहीं करते हैं उनको पता ही नहीं कि कि सियो जाने कंप सी उपि में घं तो अगर आप सीहाकर मापको admission में लो तो सीयो पीक कि को क्या-का benefits मिलते हैं और सिहागर के Baccha क्या benefits मिलते यह आपको पता लैब में गेस्ट लेक्चर में और सेमिनार्स में डिफेंट इफेंट किराता है जो आपको जॉब के लिए यूसफुल था अगर आपको इंटर्णशिप का मौका मिलेगा इंडिया के बड़े-बड़े में इवन फॉरिन कंपनी में भी जैसे आमेजन हो गई गूगल माइक्रोसफ माइक्रोसफ तक में आपको इंटर्णशिप करने का मौका मिलता है क्योंकि यहां की जो प्रोफाइल होती हूँ इतनी स्ट्रॉंग होती है अगर आप पी आई सिटी से हो सिवे पीस तो आपको इं आपके लिए इन सब कंपनी में जॉब करना चाहते हो तो आपके लिए इन सब कॉलिज आपके लिए बेस्ट होता है क्योंकि यह जितनी भी कंपनी से गूगल माइक्रोसफ सामसंग यह सब छोटी छोटी यह फिर मिड लेवल कॉलेज में नहीं आती है तो आपको और सिक्थ सेमेस्ट गडिजल का एवरेज सब करता है अगर आपके सिक्थ सेमेस्टर में में 95 परसेंट से उपर आते हैं तब ये आपको चांस मिलेगा सिख सेमेस्टर की रिजल बहुत जादा इंपोर्टेंट हो थी आपके अगर आप चाहते हो कि आपकी एडमिशन एक टॉप की कॉलोजिस में हो तो आपको सिख सेमेस्टर का रिजल बेस्ट रखना पड़ेगा अपना मीनिमम नैंटी से नैंटी फाइफ के बीच में आपकी र दिपलोमा की जो शिख सेमेस्टर के एकजाम होगी वह हंडेट पॉसं थियोरी इकजाम होने वाली मतलब थियोरी प्लस ओनलाइन दोनों मिला आपकर 95 पर संकोर करणा 95 प्लस उसकोर करना उसके लिए आप को थियोरी मार्क्स थियोरी सबजेक्ट और अउनलाने आपको 30 marks का आपका जैसे pattern exam का pattern क्या होता है आपके जो practical ptt plus micro project यह सब मिला के 30 marks होते हैं और theory मिला के theory की 70 marks होते हैं तो यह 100 अब ptt और micro project में आपको 28 27 आ जाता है अब theory में आपको 68 69 69 आएगा तो आपका 68 suppose आपका 68 आया theory में और उसमें 28 आया तो यह दोनों मिला के होगा आपका 96 marks अगर 96 subject 96 95 marks आपको हर एक subject में आ रहा है तब जाके आपके score होते हैं 95 plus percent है तब जाके आपको chance मिलेगा बड़े-बड़े college में बैठने का इसके बाद हम बात करते हैं सबसे important चीज़ के बारे में वह प्रिपरेशन strategy अब सब बच्चे यह समझ नहीं पाते हैं कि तैयारी कैसे करें इतना जो बड़ा benchmark है 95 percent लाने का सबसे पहले तो student घबरा जाते हैं कि 95 percent मुझे नहीं आ पाएगा बड़ मैं आपको चीज़ बताता हूँ बहुत ईजी है MSBT Diploma की जो syllabus होती है बहुत ईजी होती है आप easily उसको cover कर सकते हो आपको बस कुछ चीज़ द्हान में रखनी है सबसे पहले आपको plan your study और syllabus जितनी भी आपकी syllabus है जो भी आपका study है उसको plan करो जितनी भी आपकी syllabus है उसको divide करो weeks में जैसे week 1, week 2, week 3, week 4, week 5 week 1 में आपको कितनी चीज़ दे complete करनी है वो note करो week 2 में, week 3 में, week 4 में ऐसे करके आप termined से फिर अपने syllabus को खतम करो उसके बाद use minimal content book बहुत सारे बच्ची यहाँ पर गलती करते कि book select ने कर पाते हैं वो ऐसा book ले लेते है reference book ले लेते जहाँ पर आपको इतनी बड़ी syllabus होती है जो आप पढ़ते पर तपका semester आ जाता है तो आपको यहाँ पर minimal content जहाँ पर इसी book choose करनी है जो बस syllabus को ही देता हो technical publication इसके लिए best है यह video sponsored नहीं है technical publication से क्योंकि technical publication book मैंने use किया है तो मैं जानता हो technical publication की जो books होती है वो syllabus oriented होती उसमें बस syllabus की चीज़े होती है तो अगर आपने technical book use के तो आपका time बहुत बचता है आप don't remember concepts को कभी भी remember मत को लो पहले पहले concept को समझो और उसके बाद याद करो इस बार सबस्क्राइब बच्चों ने यहीं भी गलती की थी कि सीधर उन्होंने mcq questions को रट लिया था पढ़ लिया था बट कोई भी question को कोई भी concept को clear नहीं कहते इसके वाज़े सबस्क्राइब प्रॉब्लम हुई थी उसके बाद practice online questions जितने भी online questions होते हैं उनको practice करो जितने भी mcq हैं उनको practice करो solve previous year question papers उसको भी solve जितने भी resources आपको मिलने उन सब को use करो अगर आपके पास technical subject है program से उसको practice करो क्योंकि जितने भी numericals पर बहुत सारे questions आते हैं अगर आप theory exam देर हो तो आपके six marks में questions आएंगे numerical theory और अगर आपको 68-69 marks लाना है तो आपको एक भी question छोड़ना नहीं है even आपको extra questions बना के आने होते हैं तब जाके आपको 68-69 marks मिलते हैं सबसाद है important उसके बाद कि solve previous year papers previous year paper को तो आपको solve करना ही करना है minimum 30-40% question previous year और sample paper से आते हैं जो आपके recent year की sample paper होती है और previous year की जो paper होती है उसको solve करो अगर उसको आपने solve किया तो आपके 30-40% questions ऐसे cover हो जाते हैं तो यह थी preparation strategy अब time है ऐसा कि जो computer science 6 semester के student है अगर आप दूसरे department को तो आप यहां से video को exit कर सकते हो क्योंकि अब जो हम बात करने वाले हो computer department 6 semester के student के लिए बात करने वाले computer 6 semester student हमने कुछ एक course बनाया है बच्चों के लिए इस course में हम एक batch में 20 students को ही enroll कर रहे है बैच एक batch में बस 20 students होंगे और वही students होंगे जिनको 95% से ज्यादा score करना है जो average बच्चे हैं जिनको 60-70% score करना चाहते हैं उनके लिए course बिल्कुल भी नहीं होगी जो चाहते हैं कि 95% 96% score करना और CWPM admission लेना इस course में हम आपको बहुत सारी चीज़े प्रवाइड करने वाले आपका टाइम बचाने वाला से स्टुडेंट पॉंट व्यू से सोचना है आपके आप कॉलेज में जातो इस यूर कॉलेज स्टडी इस सफिशेंट आपकी जो कॉलेज स्टडी है वह सफिशेंट है क्या बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज करते हैं, मेल करते हैं, फोन करते हैं कि सर ये टॉपिक नि समझ मैं और लास्ट टाइम मैंने ओपरेटिंघ टिंग सिस्टम लिए था यूटूब पे बहुत ज़ाधा अच्छा रिस्पॉंस आया था क्योंकि बच्चों को कॉलेज की प कि उसखेल बना का है मैं में अपरोर्टी आपको दो भी एक मिनित में करने ब घब गिन पर डा रुद्टी करके आपको इसलिए हम 20 बच्चों को ही ले जाए ताकि हम उन 20 बच्चों को अच्छे से नरिश कर पाए अच्छे से रिफाइन कर पाए और उन 20 स्टुडेंट्स को अगर जो चीज़े हम आपको बताएंगे अगर आपने उसके कॉर्डिंग काम किया पढ़ाई की तो आपको 95% 90 to 95% easily आजाएगा और प्रोपर मेंटोर्शिप है पूरे सेमेस्टर बढ़ा पूरे सेमेस्टर हम उन 20 स्टुडेंट्स को मेंटोर करेंगे जो हमारे 20 स्टुडें करना हर एक दो हम आपको बताएंगे में एक क्या किया आपको इस कॉर्स में मिलने वाला सब से लेक्चर आपके हर एक डो लेक्टर हो विखा दिन के रॉखा और समय कोलेश के बाद होगा वो शाम के टाइम हो आपके टाइम्ग होगी विजानमन्स management एर विज में पनाको जैसे अगर आपके last semester की बात करें हम तो आपको emerging trends और management दो पेपर की online exam होगी तो उस online exam की तयारी हम आपको करेंगे अपने portal पे जहां पे आपको हजारो questions practice करने को मिलेंगे theory exam की preparation हम आपको करेंगे जो theory exam होते उसके same pattern पे हम आपकी pre-exam लेंगे pre-board जिसको हम लग बोलते हैं वो 2-3 conduct कराएंगे जहां पे आपको easily आपके जो slabber से cover हो जाएगी उसकी बाद हम आपको notes देंगे best notes जो handwritten notes मतलब handwritten नहीं होगा but handpicked notes आप बोल सकते इसको best notes होंगे वो आ बहुत सारे books मिलेंगे आप free books जो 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 नेसेसरी चीज़ होंगे basically इस course में आपको वो चीज़ परवाइट करने वाले हैं जो चीज़े आपको ज़रुद पड़ेगी 95% score करने के लिए जो target है हमारा वो है 95% का और COAP और PSAT में कैसे भी करके admission लेना है यह हमारा full target और इसके जो full fees है वो है 2,000 रूपीज मतलब 2000 में बुड़ा course है only for 20 students का जो batch होगा मतलब 20 बच्चों को हम लेने वाले हैं और इस course का जो fee से वो है 2,000 रूपीज आपको इस course में enroll कैसे करना है आपको हमारा WhatsApp नमबर है 914276-230 description में डाल दूँगा स्क्रीन पर आपको देख रहा होग तो make sure कि आप अगर चाहते हो जोइन करना तो जल्दी जल्दी करना क्योंकि maximum 20 students को हम एक वेच में enroll करने वाले हैं क्योंकि हमारा target है कि जिन 20 students को ले रहे हैं उनको 95% score कराना है हम अपनी पूरी time invest करेंगे आपको वो सारी चीज़े रिक्वायर जितनी भी requirement की चीज़े होग करेंगे जहां पर आपको help मिले और आपकी जो चीज़े हैं वो crack हो जाएं तो I hope आपकी सारे doubts clear हो गये होंगे अगर आप दूसरे department को mechanical civil के हो तो आपके लिए ये course नहीं ये course बस computer department six semester के students के लिए है mechanical civil के लिए बहुत जल्दी course आ जाएगी अगर आपको mechanical civil के लिए चाहिए have a good day